सर मेरे को तो है ना ऐसा धक धक हो रहा है सर। एक तो आपने बोर्ड के ऊपर लिखा भी है एफ आर पेपर बिगिंस, मैं बोलूं मेरे को लिखते समय डर लग गया था, तुमको तो देख के हल्का सा तो लगेगा, इट इज ओके। बताओ कमेंट में धक धक हुआ कि नहीं हुआ, मेरे को तो हो गया। बट एनीवेज वो सब धक धक साइड में रख के यहाँ मैं आपको गाइड करने आया हूँ रिगार्डिंग द लास्ट ट्वेल्व डेज, कि लास्ट जो भी दस बारह दिन आपके पास जो बचे उसको अच्छे तरीके से प्लान कैसे करना है, बिकॉज काफ़ी बच्चे यहाँ मार खा जाते हैं, वो इसी सोच में टाइम वेस्ट करते थे कि मैं क्या करूँ क्या नहीं करूँ। तो मैं चाहता हूँ कि मैं थोड़ा गाइड कर दूँ आपको, बट वो सब के पहले सब्सक्राइब किए बिना समझी जी ना मुन्ना ना, पहले सब्सक्राइब करना, ठीक है। चलो अब सब्सक्राइब कर लिया, उसके बाद सुनना। सबसे पहली बात, अगर आपने खुद सोच रखा है कि मैं यहाँ से यहाँ क्या करूंगा तो फॉलो योर प्लान, ठीक है। आपको ये पट-, ये सुनने की जरूरत नहीं है, because if you are confident enough कि आपने कुछ सोच समझ के प्लान किया है तो वो फॉलो करो, फिर वीडियो स्किप कर दो, चले जाओ यहाँ से, ठीक है। तो ये उनके लिए जो थोड़े से क्लैरिटी में लैक कर रहे हैं कि किस तरीके से करूं, क्योंकि जब मैं भी था ना तो मेरे को भी दिक्कत तो आई थी यहाँ इस फेज में, लेकिन मैंने उसको बाद में क्रैक कर लिया था कि अच्छा मैं ऐसे करूंगा तो मुझे सही बैठ गया और मैंने हेल्प भी किया एग्जाम के अंदर। तो मैं उसी तरीके से गाइड करूंगा आपको, ठीक है। आपका एक ग्रुप है, दो ग्रुप है, पूरा गाइड करूंगा, टेंशन मत लो। अच्छा, सबसे पहले रिवर्स ऑर्डर में जाएंगे। एग्जाम तीन तारीख को है, तो उसके पीछे के पाँच दिन जो है वो आप एफ आर को देना, ठीक है। सर एफ आर के लिए पाँच दू, कम दू, ज़्यादा दू, मुझे लगता है फाइव डेज आर सफिशिएंट, ठीक है। फाइव से कम मत दो, क्योंकि पहला पेपर है, जब वो बोल रहा है कि पहले पेपर में जितने दिन चाहिए उतने दिन ले लो, तो पाँच दिन तो ले लो। सर मैं सात दिन ले लूँ क्या एफ आर के लिए? मैं ज़्यादा दिन रिकमेंड नहीं करता, बिकॉज अगर सात दिन तक एफ आर पढ़ोगे तो एफ आर तो अच्छा जाएगा, लेकिन the time gap for other subject will increase, क्योंकि आप सात दिन से एफ आर ही पढ़ रहे हो, तो फिर एफ आर के बाद डेढ़ दिन में ए एफ एम, डेढ़ दिन में ऑडिट भी तो करना है, वहां फंसोगे आप। तो मैं रिकमेंड करूंगा five days for me it works. इतने साल से पढ़ा रहा हूँ, बहुत साल से देखा है बच्चे के लिए फाइव पॉइंट फाइव डेज एक प्रॉपर, अ, पढ़ाई की रहेगी उस स्टार्टिंग में, तो पाँच दिन सफिशिएंट होते हैं। प्लस आपको थर्ड को भी हाफ डे मिलता है, बिकॉज पेपर दोपहर में है, तो फाइव पॉइंट फाइव डेज इफेक्टिवली मिलता है, सफिशिएंट लगता है मुझे वो। उसके अलावा सर फाइव डेज में एफ आर कैसे करेंगे, टेंशन मतलब उसका मैं प्लानर शेयर कर दूंगा आपके साथ, ठीक है। विद इन नेक्स्ट, uh, टू थ्री डेज एक वीडियो ले आऊंगा जहां मैं प्लानर शेयर कर दूंगा। प्लस एफ आर को ऑन ट्रैक लाने के लिए मैंने आपके लिए प्यारा प्यारा ट्वेंटी नाइन्थ को एक मैराथन भी शेड्यूल कर रखा है। सर हमको देखना चाहिए क्या मैराथन? टेंशन मत लो, मैं आपको जब वीडियो बनाऊंगा ना प्लानर की, वहां मैं बताऊंगा कि अगर आप किसको देखना चाहिए मैराथन, मैराथन देखोगे उसका भी प्लानर दूंगा, अगर मैराथन नहीं देखना है तो भी पाँच दिन में एफ आर कैसे पढ़ना है उसका भी प्लानर दूंगा। हर तरीके से आपको प्रिपेयर करके भेजूंगा लास्ट पाँच दिन के लिए। तो एफ आर का टेंशन छोड़ दो, एफ आर किस दिन पे क्या पढ़ना है कैसे प्लान करना है हटा दो उसको, वो मेरी जिम्मेदारी है। एक बढ़िया सा आपके लिए प्लानर ला के दूंगा, मैराथन में क्या कराऊंगा, कितना कराऊंगा, कैसे कराऊंगा, देखे नहीं देखे वो सब बता दूंगा, छोड़ दो उसको, ठीक है। तो एफ आर भाई आया है, सब करा के जाएगा, सब बता के जाएगा, टेंशन लेने का नहीं। अब बचते हैं बीच में और सात दिन, ठीक है। यहाँ आपके पास लगभग लगभग सात दिन बचते हैं सर, ठीक है। अब मैं थोड़ा लॉजिकली आपको एक प्लान दूंगा, ठीक है, ऐसा हवा में नहीं दूंगा, लॉजिकली जो काम भी आएगा आप भी बोलोगे हाँ सर बात तो सही है।
पहले बताऊंगा उनके लिए जिनका एक ग्रुप है, ठीक है। सात दिन में क्या करें सर? मुझे लगता है आपको सात दिन में से चार दिन, four days, first four days मतलब twenty second, twenty third, twenty four, twenty fifth, that is till twenty fifth आप कर लो ए एफ एम, क्योंकि एफ आर के बाद इमीडिएटली ए एफ एम का पेपर आता है और ए एफ एम में डेढ़ दिन मिलता है। ए एफ एम में प्रैक्टिकल सब्जेक्ट, बट डेढ़ दिन कम पड़ता है, तो अगर यहाँ इमीडिएटली पड़ा हुआ रहेगा तो अच्छा रहेगा आपके पास, ठीक है। उसके बाद <coughs> ट्वेंटी फिफ्थ को आप ए एफ एम चार दिन में जितना हुआ उतना करने का, चार दिन मतलब चार दिन, ठीक है। उसके बाद from twenty six till twenty eighth आपके पास है तीन दिन। मैं चाहता हूं कि आप यहां ऑडिट पढ़ लो। क्यों मैं यहां पढ़ने बोल रहा हूं पता है? देखो पहले एफ आर का पेपर है, बराबर। एफ आर तो आप एफ आर के जस्ट पहले ही पढ़ रहे हो तो टेंशन नहीं है। फिर आता है ए एफ एम। अब क्योंकि अगर आपने यहाँ चार दिन ए एफ एम पढ़ रखा रहेगा तो फ्रेश रहेगा ए एफ एम। दस दिन पहले ही पढ़ा है लगभग लगभग आपने एग्जाम के ए एफ एम के, तो फ्रेश रहता है, तो डेढ़ दिन में रिवाइज हो जाएगा। और मैं एफ आर के जस्ट पहले ऑडिट इसलिए पढ़ने बोल रहा हूँ बिकॉज ऑडिट ग्रुप वन का आखिरी पेपर है। तो क्या अगर आपने लेटेस्ट लेटेस्ट में ऑडिट भी पढ़ा रहेगा तो वो भी रिकॉल इजीली होएगा, बिकॉज आप ध्यान से देखोगे तो हमने किस ऑर्डर में पढ़ा है, हमने इस ऑर्डर में पढ़ा है कि आप पहले ए एफ एम करो फिर ऑडिट करो, ताकि ऑडिट आपने जितना लेट रिवाइज किया है उतना लास्ट तक याद रहे। ऑडिट तीसरा पेपर है ना, तो वो रिटेंशन आ जाएगी आपके लिए, क्योंकि अगर आप ऑडिट पहले करोगे तो टाइम क्या between audit and the paper will increase now. इसलिए बोलो ए एफ एम प्रैक्टिकल है, याद भी रह जाएगा। तो ए एफ एम पहले करो, ऑडिट बाद में करो। ये मैंने फॉलो किया था लिटरली और मेरे को हेल्प किया था, बट मेरे दो ग्रुप थे तो मैंने थोड़ा बांटा था इसके अंदर, ठीक है। तो ये उनके लिए जिनका एक ग्रुप है। जो भी फॉलो करोगे प्लीज एक प्रो टिप दे रहा हूँ, पेन पेपर पे लिख के रखना। पेन पेपर पे लिखो, चिपकाओ और उसको फॉलो करो ब्लाइंडली। एक बार प्लान बना लिया उसको ही फॉलो करना है, खत्म कहानी। ये उनके लिए जिनका एक ग्रुप था, ठीक है। अब मैं बात करता हूं उनके लिए जिनका दो ग्रुप है, टू ग्रुप्स, ठीक है। अगर मैं दो ग्रुप की बात करूं तो एक तो आपका आईबीएस निकाल दो, वो मिक्स ऑफ ऑल सब्जेक्ट है, और एक आपका एफआर निकाल दो, बिकॉज एफआर आप जस्ट पहले पढ़ने वाले हो। बचते हैं पांच सब्जेक्ट, ठीक है, सॉरी चार सब्जेक्ट बचते हैं आपके। One strategy can be you allot 1.5, 1.5, 1.5, 1.5 days to all the subjects, all the four subjects, और आप सात दिन में उसको पढ़ लो, एक दिन एक्स्ट्रा मिलेगा तो जो बड़ा सब्जेक्ट लगता है उसमें ढाई दिन दे देना, ऐसा करके। तो आप एक तो ऐसा कर सकते हो कि आप दो दिन, दो दिन, एक दिन, एक, सॉरी, दो, दो और डेढ़, डेढ़, ऐसा करके आप चार सब्जेक्ट के अंदर बांट दो, बराबर। आप इसमें ऐसा कर सकते हो कि पहले आप ए एफ एम कर लो, फिर आप ऑडिट कर लो, फिर आप डेढ़ दिन डी टी कर लो, फिर आप डेढ़ दिन आई डी टी कर लो। एग्जैक्टली उस ऑर्डर में जिस ऑर्डर में आपके एफ आर के बाद पेपर्स होने वाले हैं, बराबर। तो इस तरीके से आप बांट सकते हो सात दिनों को। या फिर एक और स्ट्रेटेजी बताता हूं, ऐसा पॉसिबल है कि चलो आप बोलते हो सर मेरा आईडीटी बड़ा स्ट्रांग है और मेरा एएफएम बड़ा स्ट्रांग है, मेरे को दिक्कत ऑडिट डीटी में, मैं एग्जांपल ले रहा हूं, ठीक है, तो सात दिन में से ज्यादा पोर्शन फिर ऑडिट डीटी को दे दो, फिर एएफएम आईडीटी स्ट्रांग है एक एक दिन दे दो, इसमें दिन बढ़ा दो। मतलब इन शॉर्ट या तो सात दिन को ऐसे बांट दो, बराबर, एग्जाम्पल दो दो डेढ़ डेढ़, मैंने एग्जाम्पल लिया कि ऑडिट में दो दे दो, एएफएम दो दे दो, जैसा भी करना है आपको। बट अगर इसमें कुछ सब्जेक्ट ज्यादा स्ट्रांग है तो उसमें एक दिन कम कर दो और जो वीक है उसमें एक दिन बढ़ा दो। जैसा आपको लगता है मेरे को ऑडिट में बहुत डर लगता है सर, तो बढ़ा दे ऑडिट में एक दिन एक्स्ट्रा, ले ले एक्स्ट्रा एक दिन, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो इस तरीके से आप प्लान करोगे ना, अगर एक ग्रुप है तो मैंने बताया ना चार दिन एएफएम, तीन दिन ऑडिट और फिर एफआर तो पढ़ रहे हैं। दो ग्रुप है तो सात दिन को बांट दो, दो दो डेढ़ डेढ़ में दिन एलोकेट कर दो। वो नहीं करना है तो जो स्ट्रांग है उसमें एक ही दिन दो और जो वीक है उसमें एक दिन बढ़ा दो, ऐसा करके। तो इस तरीके से you can plan your this last twelve days, ठीक है। बाकी टेंशन मत लो, जो पढ़ा है अपने ऊपर भरोसा रखो, जो चीज़ पढ़ी है अगर वो तमीज़ से रिवाइज हो गई तो एग्जाम में रिकॉल होएगा। रिकॉलिंग का टेंशन मत लो, मेरे को याद नहीं आ रहा है, ये नहीं आ रहा है, गजनी बन गया, कुछ नहीं, सब याद आता है भाई। तो याद रखने का टेंशन मत लेना, रिकॉलिंग का टेंशन मत लेना, कॉन्फिडेंस रखना, जो पढ़ा है याद आएगा, ठीक है। और हो सके अगर एक डिसेंट कवरेज कर रखी है परसेंटेज वाइज 80 90 80 85% तो नया पढ़ना छोड़ो, अब पुराना पढ़ने को रिवाइज करने पे फोकस करना, जो पुराना पढ़ा हुआ है उसको रिवाइज करने पे फोकस करना, बस इतनी बेसिक सी बात मुझे बोलनी थी। बाकी टेंशन वेंशन लेना नहीं, टेंशन में काम खराब करोगे तुम लोग, तुम लोगों ने प्रिपरेशन अच्छी कर रखी है, तुम्हारा काम खराब सिर्फ टेंशन के मारे हो सकता है, बस उसी को मत जीतने देना अपने ऊपर। टेंशन नहीं कैसे ले सर, चुपचाप प्लान बनाओ, उसके एग्जीक्यूशन में फोकस करो, टेंशन लेने का टाइम होना नहीं चाहिए। एंड डोंट थिंक कि पेपर क्या आएगा, पेपर प्रेडिक्शन करे क्या, कौन सा डिफिकल्ट कौन सा ईजी, तुम्हारे हाथ में नहीं है। ईजी सबके लिए ईजी है, डिफिकल्ट सबके लिए डिफिकल्ट है। पास होने वाला बच्चा कैसे भी माहौल में पास हो जाता है। कभी ऐसा सुना है कि पेपर इतना डिफिकल्ट आया कोई भी पास ही नहीं हुआ? जितने बच्चे पास होने वो हो जाएंगे, बराबर। तो आपने मेहनत की है, तमीज़ से अपनी मेहनत पे फोकस करो, पढ़ाई पे फोकस करो, आप हो जाओगे पास। बस यहाँ से ना काम मत खराब होने देना। वो कोशिश करेगा कि तुमको यहाँ से वो फेल करे, लेकिन होना मत, ठीक है। तुमने सबने अच्छे से मेहनत की है, बस आखिरी दस बारह जो दिन है उसमें पढ़ाई में, और जो एग्जाम के दिन रहेंगे उसमें जो भी डेढ़ डेढ़ दिन में आप पढ़ोगे उसमें अच्छे से एकदम जान लगा देना। बाकी टेंशन मतलब मैं हूँ, जहाँ भी ज़रूरत पड़ेगी आपको ऐसे छोटे छोटे गाइडेंस देता हुआ रहूँगा, ठीक है। चलो तो शुक्रिया everyone, I hope this was helpful. पसंद आया लाइक ज़रूर करना, बेस्ट ऑफ लक, बहुत सारी मेहनत करो, ठीक है। Thank you so much, bye bye everyone, take care, see you all, bye bye.